इस वीडियो में मैं आपको lattice multiplication मेथड से multiplication करना सिखाऊंगा। तो उसके लिए एक एग्जांपल के तौर पे हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। फर्स्ट एग्जांपल है हमारा ये, जिसमें कि हम multiply करने जा रहे हैं 19 की 26 से। तो कैसे multiply करना है देखिए इसका प्रोसीजर। सबसे पहले आपको यहाँ पर वन और नाइन लिखना है, उसके बाद इधर की तरफ आपने टू और सिक्स लिखना है, और फिर एक टेबल तैयार करनी है आपने। इस तरह से एक टेबल तैयार होगी और टेबल में जितनी भी ये सेल्स बनी है, टोटल चार सेल बनी है इसके अंदर, इन सेल्स को क्रॉस करना है। ऐसे एक कट हो गई, ये दूसरी सेल, ये हमारी तीसरी सेल और ये हमारी फोर्थ सेल, इसको कट कर दिया। ध्यान रहे इसमें आपको वन से लेकर नाइन तक की टेबल याद होनी चाहिए। आप इसमें multiplication कैसे होगी आप ये देखिए, नाइन टू ज़ा हमारा होता है एटीन, तो एटीन को लिखना कैसे है देखना, वन यहाँ पर लिखा जाएगा, एट यहाँ पर लिखा जाएगा। फिर वन की multiply करो टू से, तो वन की multiply टू से करते हैं तो टू ही आता है, तो वो उसको हम यहाँ पर लिखा जाएगा। तो ये हमारा ज़ीरो और टू लिखा जाएगा। ज़ीरो यहाँ पर इसलिए लिखा क्योंकि टेंस प्लेस में तो कुछ आना ही नहीं है। देख सकते हैं कि वन की multiply अगर टू से करते हैं तो टू आता है, तो टेंस प्लेस पे कुछ नहीं है, इसलिए ज़ीरो टू भी बोल सकते हैं इसको हम। तो ज़ीरो टू ऐसे लिखा जाएगा। और उसके बाद हमारी multiplication होती है नाइन की सिक्स से, तो नाइन सिक्स होता है हमारा फिफ्टी फोर, तो फाइव यहाँ लिखा जाएगा और फोर यहाँ पर लिखा जाएगा इस तरह से। फिर वन की multiply होगी सिक्स से, तो वन सिक्स होता है सिक्स, तो हमारा ज़ीरो सिक्स ऐसे लिखा जाएगा क्योंकि टेंस प्लेस में यहाँ पर कुछ नहीं है, तो इसलिए हम यहाँ पर ज़ीरो लिखेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर हमने ऐड करने होते हैं, यहाँ पर इस तरह से ऐड किया जाएगा। ये देखना है तरीका इसका ध्यान से किस तरह से ऐड करना होता है। ये इन सभी को ऐड करना होगा हमें, और उसके बाद इन सभी को ऐड करना होगा, और इसके बाद हमें ये ज़ीरो वैसे ऐड करने का कोई फ़ायदा है नहीं कुछ भी, अगर कुछ कैरी आ रहा होगा तो इसलिए भी ऐड करना पड़ता है इसमें। तो यहाँ पर आएगा हमारा फोर, एट प्लस फाइव होता है हमारा थर्टीन, थर्टीन प्लस सिक्स होता है हमारा नाइनटीन, तो नाइनटीन में नाइन लिखेंगे और वन कैरी कर देंगे। यहाँ पर ऐसे वन कैरी करेंगे तो वन प्लस वन होता है हमारा टू, टू प्लस टू हमारा हो गया फोर, फोर प्लस ज़ीरो करते हैं तो फोर ही रहता है, तो यहाँ पर फोर लिखा जाएगा इस तरह से। और कुछ कैरी गया नहीं है तो इसलिए ज़ीरो का ज़ीरो आएगा इस तरह से। तो अब लिखेंगे कैसे आंसर, तो ज़ीरो फोर नाइन फोर ऐसे लिखा जाएगा। चाहो तो आप ज़ीरो मत लिखो क्योंकि ज़ीरो आगे लिखा हुआ हो अगर हो तो उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो हमारा जो multiplication है वो आ जाएगा four nine four four hundred ninety four. तो चलो इसको चेक भी कर लेते हैं कैलकुलेटर की मदद से। तो देख सकते हैं one nine nineteen multiplied by twenty six अगर आप करते हैं तो ये आता है फोर हंड्रेड नाइन्टी फोर। और अच्छे से समझने के लिए एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं इसके अंदर, सेकंड एग्जाम्पल। इस बार हम multiply करते हैं थ्री हंड्रेड ट्वेंटी सेवन की फिफ्टी थ्री से और देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। तो उसके लिए जैसे कि हमने पहले इसमें बताया, आपने क्या करना है, सबसे पहले थ्री टू और सेवन को लिख लेना है और फाइव और थ्री को इस तरह से लिखना है यहाँ पर। उसके बाद टेबल बनानी है, तो टेबल कैसे बनेगी ध्यान से देखना, किस तरह से टेबल बनेगी इसकी हमारी। और इनको भी आप कर दीजिए। तो टोटल सेल्स इसमें आप देख सकते हैं कितनी बनी है, one two three four five six cells बनी है इसमें हमें। अब सभी सेल्स को क्रॉस करना है, तो क्रॉस कैसे करना है ये भी देख लीजिए आप। इस तरह से सभी सेल्स को आपने क्रॉस कर देना है। ये जितनी भी सेल्स हैं सबको क्रॉस कर दीजिए। इस तरह से सभी सेल्स आपने क्रॉस कर देनी है। अब आपने multiplication शुरू करनी है, तो सेवन फाइव ज़ा हमारा होता है थर्टी फाइव, तो थ्री यहाँ पर आएगा, फाइव यहाँ पर आएगा, ऐसे थर्टी फाइव, ठीक है। फिर हमारा टू फाइव ज़ा हमारा टेन होता है, या फाइव टू ज़ा बात एक ही है टेन। तो कैसे लिखेंगे टेन को, वन यहाँ पर, ज़ीरो यहाँ पर। थ्री फाइव ज़ा हमारा फिफ्टीन होता है, तो वन एंड फाइव फिफ्टीन इस तरह से। सेवन थ्री ज़ा हमारा होता है ट्वेंटी वन, तो टू यहाँ पर, वन यहाँ पर, और यहाँ पर टू थ्री ज़ा हमारा होता है सिक्स। अब सिक्स अकेला है तो ज़ीरो सिक्स लिखा जाता है क्योंकि टेंस पे हमारा ज़ीरो लिखा जाएगा ऐसे में। अब थ्री थ्री ज़ा हमारा होता है नाइन, तो नाइन अगेन सिर्फ नाइन ही लिखा जाएगा और यहाँ पर ज़ीरो रहेगा क्योंकि टेंस प्लेस पे हमारा कुछ नहीं है। जैसे कि मैंने पहले ही बताया था थ्री थ्री ज़ा नाइन है तो उसको ज़ीरो नाइन ऐसे भी बोल सकते हैं, तो ज़ीरो नाइन ऐसे लिखा जाता है इसको, ठीक है। अब हमने एडिशन करना है, तो देखिए इनका एडिशन होगा और उसके बाद नेक्स्ट हमारा इन सभी का एडिशन होगा। जो भी रिजल्ट आएगा एडिशन का वो यहाँ पर लिखेंगे हम। उसके बाद अगर कुछ कैरी फॉरवर्ड आता है तो कैरी फॉरवर्ड यहाँ पर आएगा, इन सभी को ऐड करेंगे और इनमें भी अगर कुछ कैरी फॉरवर्ड आता है तो आगे की ओर लिखेंगे, तो यहाँ पर लिखा जाएगा। और अगर इनमें कुछ कैरी फॉरवर्ड आएगा तो वो नेक्स्ट स्टेप में लिखा जाएगा यहाँ पर इस तरह से। तो चलिए एडिशन करना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले वन है यहाँ पर तो वन तो वन ही रहेगा, कुछ कैरी फॉरवर्ड नहीं किया। फाइव और टू हो जाएगा सेवन और सेवन और सिक्स हो जाता है थर्टीन। थर्टीन में थ्री आएगा और वन कैरी आएगा। तो वन और थ्री हमारा हो गया फोर और फोर और नाइन हमारा होता है थर्टीन, अगेन थर्टीन आ रहा है और वन कैरी हो जाएगा। तो वन प्लस वन यहाँ पर हमारा हो गया टू और टू प्लस फाइव हो गया हमारा सेवन और सेवन प्लस ज़ीरो सेवन ही रहेगा तो सेवन कुछ भी कैरी नहीं गया और यहाँ से ये वन आ जाएगा। तो हमारा जो आंसर है वो लिख देते हैं इसको one seven three three one. तो seventeen thousand three hundred thirty one हमारा आ रहा है। तो चलिए कैलकुलेटर की मदद से भी इसको चेक कर लेते हैं। तो ये हमने कैलकुलेटर खोल लिया है और कैलकुलेटर में हमने multiply करनी है 327 की multiply करनी है 53 से। तो आप देख सकते हो ये 17,331 ही आ रहा है। और बेहतर समझने के लिए एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। ये हमारा तीसरा एग्जाम्पल होगा जिसमें कि हम multiply करेंगे 951 की multiply करेंगे हम 547 से। तो जैसे कि पहले भी बताया है, सबसे पहले आपने लिखना होगा नाइन फाइव वन और फिर लिखना है फाइव फोर एंड सेवन। फिर आपने टेबल तैयार करनी है। तो टेबल तैयार करने के लिए सबसे पहले आप इस तरह से एक रेक्टेंगल बना लीजिए और रेक्टेंगल में फिर आपने यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये आपकी टोटल थ्री रोज बनेंगी इसमें और थ्री ही कॉलम्स बन जाएँगे, एक, दो और तीन। और देख सकते हैं टोटल नाइन सेल्स हैं यहाँ पर, one, two, three, four, five, six, seven, eight and nine. अब सभी सेल्स को आपने क्रॉस करना है। तो ये आपकी पहली सेल हमने क्रॉस कर दी। अच्छा, दूसरी के साथ आप एक ये भी कर सकते हैं कि डायरेक्टली इकट्ठी आप ऐसे भी क्रॉस कर सकते हैं और ये तीन सेल इकट्ठी क्रॉस हो जाएँगे यहाँ पर इस तरह से, और ये भी आपकी क्रॉस हो गई और ये भी आपकी क्रॉस और एक ये भी क्रॉस हो गई। ठीक है, तो आपने इस तरह से क्रॉस कर देनी है। फिर आपने multiplication शुरू करना है। वन का अगर फाइव से करते हैं तो आता है फाइव, तो यहाँ पर आपने ज़ीरो फाइव लिखना है। फिर फाइव की multiply अगर फाइव से करते हैं तो ट्वेंटी फाइव आएगा, तो टू यहाँ लिखा जाएगा, फाइव यहाँ लिखा जाएगा। नाइन की multiply अगर फाइव से करते हैं तो आपका आता है फोर्टी फाइव, तो फोर यहाँ पर और फाइव यहाँ पर। इसके बाद आपकी नेक्स्ट रो की बारी है, तो नेक्स्ट रो में फोर से multiplication होगी नाइन फाइव और वन की। तो वन की multiply करेंगे फोर से तो आपका आएगा फोर ओनली, तो ज़ीरो फोर लिखा जाएगा।
और फाइव की multiply अगर फोर से करते हैं तो आता है ट्वेंटी, तो लिखा जाएगा टू ज़ीरो। और नाइन की multiply अगर आप फोर से करते हैं तो आता है थर्टी सिक्स, तो थ्री और यहाँ पर सिक्स। फिर थर्ड रो की बारी आ रही है जिसमें कि सेवन से multiplication होनी है, नाइन फाइव और वन की, तो वन की multiply करेंगे सेवन से तो आएगा आपका सेवन ही, तो ज़ीरो सेवन लिखा जाएगा। फिर फाइव की multiply करेंगे सेवन से तो आपका फाइव सेवन जा होता है थर्टी फाइव, तो थ्री यहाँ पर आएगा, फाइव यहाँ पर आएगा। और नाइन सेवन जा हमारा होता है सिक्सटी थ्री, तो सिक्स यहाँ पर आएगा और थ्री यहाँ पर आएगा। अब एडिशंस करना है तो एडिशंस किन किन का होगा ये देख लीजिए। तो सबसे पहले ये एडिशंस में रहेगा, उसके बाद आपका इनका एडिशन होगा, कुछ कैरी फॉरवर्ड होगा तो नेक्स्ट लाइन में जाएगा, और यहाँ पर इन सभी का एडिशन होगा, कुछ कैरी फॉरवर्ड होगा तो नेक्स्ट में जाएगा, ये इन सभी का एडिशन होगा तो इसको हम ऐड करके यहाँ पर लिख देंगे, और आपका इन सभी का एडिशन होना है और साथ साथ ये भी ऐड होगा, अगर कुछ कैरी फॉरवर्ड आएगा तो यहाँ पर भी आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आएगा आपका सेवन, फाइव प्लस फोर अगर आप करते हैं तो आता है नाइन, और फाइव और थ्री हमारा हो गया एट, एट प्लस थ्री हमारा हो जाता है इलेवन, तो इलेवन में वन लिखेंगे, वन कैरी होगा यहाँ पर, वन एंड फाइव हो गया हमारा सिक्स, सिक्स प्लस टू हो गया हमारा एट, एट प्लस सिक्स हमारा हो जाता है फोर्टीन, एंड फोर्टीन प्लस सिक्स हमारा हो जाता है ट्वेंटी, तो ज़ीरो लिखा जाएगा, टू कैरी होगा यहाँ पर, तो टू प्लस टू हमारा हो गया फोर, फोर प्लस फाइव हो गया हमारा नाइन, नाइन प्लस थ्री हमारा हो जाता है ट्वेल्व, तो यहाँ पर वन कैरी देख सकते हैं, यहाँ पे वन कैरी आ गया है, तो वन और फोर अगर आप ऐड करते हैं तो आता है फाइव, तो ये नहीं कि इसका multiplication हमारा आता है, पहले फाइव लिखें, फिर टू लिखें, फिर ज़ीरो, फिर आपका one nine seven, one nine seven. तो इस तरह से हमारी multiplication हो गई है। तो इस multiplication को हम चेक भी कर लेते हैं with the help of calculator. तो ये हमने कैलकुलेटर खोल लिया है, कैलकुलेटर के अंदर हम लिखते हैं nine five one multiplied by five four seven equals to, आप देख सकते हैं ये हमारा five lakh twenty thousand one hundred ninety seven आ रहा है, जो कि बिल्कुल सही है। तो इस तरह से आप lattice multiplication मेथड की हेल्प से भी multiplication कर सकते हैं। अगर आपको ये multiplication मेथड अच्छा लगा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ ये मेथड शेयर कीजिए। धन्यवाद।